इतने दिन मैं जिया क्या जिया, अब तो जीना है तेरे लिए।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
तो हेलो व्हाट्सअप गाइज, कैसे हो? तो मैं फिर से एक वीडियो लेके आ चुका हूँ जो कि आप लोग पहले देख ही लिए होंगे। तो आज मैं उसी वीडियो के बारे में एडिटिंग सिखाऊंगा, तो आप लोग वीडियो फुल देखिएगा तभी आप लोग को समझ में आएगा। उससे रिलेटेड वीडियो मैं लाते रहता हूँ, तो वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो आप लोग को kinemaster ओपन कर लेना है। kinemaster ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो आपको यहाँ क्रिएट नाउ पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग नाइन पॉइंट सोलह पे आप लोग क्लिक करके उसका बाद आप लोग क्रिएट पर क्लिक कर देना। उसका बाद आप लोग इमोजी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग ब्लैक बैकग्राउंड आपको ले लेना है। कुछ इस टाइप से आप लोग बड़ा रखना है। उसके बाद बैक आने के बाद आप लोग जिस फोटो का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उस फोटो को यहाँ ले लेना है। तो चलो उस फोटो को हम ले लेते हैं। तो यहाँ लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग मीडिया पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग जिस फोटो को स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो, तो मैं फ़ोटो का स्टेटस बनाना चाहता हूँ तो इसी फ़ोटो को ले लिया। उसका बाद आप लोग कुछ इस टाइप से जूम करके उसका बाद आप लोग वीडियो जितना बड़ा बनाओगे उतना बड़ा आप लोग को इस फ़ोटो को ले लेना है। फ़ोटो को इस तरह से आप लोग करने के बाद आप लोग फ़ोटो वाले उसका बाद आप लोग लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग इफेक्ट वाले पे क्लिक कर दीजिएगा और कुछ इस तरह वाला टेम्पलेट आप लोग को ले लेना है। उसका बाद कुछ इस तरह से जूम करके बैक आने के बाद आप लोग को कुछ इस लेयर भी इतना बड़ा कर देना है। उसका बाद इतना करने के बाद आप लोग फिर लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग मीडिया पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग इस बाद आप लोग इस तरह का एक टेम्पलेट ले लेना है जो कि आप लोग इजीली यूट्यूब पे मिल जाएगा। उसका बाद इसका साइज कुछ बड़ा कर देना है। जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे आप लोग को भी करना होगा, तभी आप लोग को वीडियो बनकर रेडी होगा। उसका बाद इतना करने के बाद आप लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसका बाद थोड़ा नीचे आइएगा। उसका बाद जो क्रोमा किया का ऑप्शन दिखेगा उसका बाद यहाँ पे आप लोग क्लिक कर दीजिएगा तो कुछ इस टाइप का हो जाएगा। उसका बाद आप लोग बैक आने के बाद इस वीडियो को सेव कर लेना है। इतना करने के बाद इस वीडियो को सेव कर लेना है, कुछ इस टाइप का हो जाएगा। तो चलो वीडियो को मैं सेव कर लेता हूँ। तो वीडियो सेव करने के बाद आप लोग बैक आ जाना है। उसका बाद आप लोग यहाँ से इस, इस सब टेम्पलेट आपको डिलीट कर देना है, जैसे मैं कर रहा हूँ। आप लोग सिर्फ इस फोटो को रहने देना है। फोटो को रहने के बाद आप लोग लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसका बाद मीडिया पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग जो अभी वीडियो सेव किया कुछ इस टाइप से आप लोग को भी कर देना है। उसका बाद इसका साइज थोड़ा फुल कर देना है डेकोरेशन। उसका बाद जो है आप लोग को यहाँ फिर से आना है।
क्रोमा किया पे आप लोग आना है। उसका बाद आप लोग यहाँ कुछ इस टाइप से कर देना है। इस टाइप करने के बाद आप लोग बैक आ जाना है और पहले वाले फ़ोटो पे आप लोग क्लिक करके उसका बाद थ्री डॉट पे आप लोग आ जाइएगा। उसका बाद यहाँ पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग फ़ोटो जो देख सकते हो कुछ इस टाइप का हो जाएगा। फ़ोटो इस तरह का होने के बाद आप लोग कुछ इस टाइप से जूम कर लेना है। जूम करने के बाद ही फ़ोटो बड़ा हो जाएगा तो इस तरह से आप लोग कट लगा दीजिएगा। देख सकते हो कुछ इस टाइप का कट लगाने के बाद आप लोग कुछ इस टाइप से आप लोग को जूम कर देना है। जूम करने के बाद आप लोग को यहाँ पे क्लिक करके उसका बाद यहाँ यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का हो जाएगा। इस टाइप का होने इतना करने के बाद आप लोग तो कुछ इस टाइप का आपका वीडियो बन के रेडी हो जाएगा। देख सकते हो कितना इमोजिंग लग रहा है। आप लोग को थोड़ा फ़ोटो जूम कर लेना है इस तरह से। फ़ोटो जूम करने के बाद आप लोग यहाँ पे क्लिक करके उसका बाद थोड़ा नीचे आइएगा। उसका बाद आप लोग यहाँ पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप का हो गया। आप लोग को एक सॉन्ग ले लेना है, लेयर पे आकर के उसका बाद मीडिया पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग को एक सॉन्ग अच्छा वाला सॉन्ग ले लेना है। तो मैं अच्छा वाला सॉन्ग ले लेता हूँ। उसका बाद आप लोग सॉन्ग ऐड करने के बाद कुछ इस टाइप से आप लोग जूम कर देना है। जूम करने के बाद आप लोग फिर से सॉन्ग पे आप लोग क्लिक करके उसका बाद आप लोग यहाँ पे क्लिक ब्लेंडिंग पे क्लिक करके उसका बाद आप लोग मल्टीप्लाई पे आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। मल्टीप्लाई पे क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप का मेरा स्टेटस वीडियो बन के रेडी हो चुका है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।